नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर शालिनी आले आप सभी का मेरे health care चैनल में स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज मैं आपको BENIGN PROSTATIC HYPERPLASIA इसके बारे में, ये डिसीज़ के बारे में आज आपसे ही डिस्कस करूँगी। तो दोस्तों, ये तीन वर्ड का बना हुआ BENIGN PROSTATIC HYPERPLASIA disease है। इसमें सबसे पहले बिनाइन वर्ड पे आते हैं हम। तो इस वर्ड का मीन्स होता है कि सुसाध्य रोग, जो रोग जो होता है डेंजरस नहीं होता है, ट्रीटेबल होता है, तो इस प्रकार का ये बिनाइन बीमारी होती है। और नेक्स्ट वर्ड है प्रोस्टेटिक। प्रोस्टेटिक वर्ड जो है प्रोस्टेट से लिया गया है और प्रोस्टेट जो होता है वह मेन जो मेल पेशेंट होता है उनके मूत्राशय में पाया जाने वाला में स्थित यह एक ग्रंथि होती है, ग्लैंड होता है और जो कि लिक्विड प्रोड्यूस करता है और इसके साथ ही यह स्पर्म को कैरी करता है। तो इस प्रकार से ये प्रोस्टेट होता है। और नेक्स्ट वर्ड है थर्ड वर्ड HYPERPLASIA. HYPERPLASIA जो वर्ड है उसका मतलब होता है कि इसमें एक ऑर्गन या टिश्यू का इनलार्जमेंट हो जाता है, क्योंकि वहाँ की जो सेल्स होती है, सेल्स के रेट का रिप्लेसमेंट होता है, बढ़ जाते हैं सेल्स वहाँ के, तो जिसके कारण वहाँ की ऑर्गन और टिश्यू जो होते हैं वह इनलार्ज हो जाते हैं। इस प्रकार से यह एक प्रोस्टेट ग्रंथि ग्लैंड का, प्रोस्टेट ग्लैंड के इनलार्जमेंट की एक डिसीज़ होती है जो कि सुसाध्य होती है, जो कि ट्रीटेबल होती है। तो इस प्रकार से ये BENIGN PROSTATIC HYPERPLASIA word का मीन्स हो गया। और इसके अतिरिक्त, इसके अलावा मैं आपको आगे बताऊंगी प्रोस्टेट के बारे में और बीपीएच के बारे में, और इसी के साथ मैं आगे बताऊंगी एपिडेमियोलॉजी, इसकी बीपीएच की epidemiology and pathology of BPH. And next इसमें और मैं आगे बताऊंगी बीपीएच के साइन एंड सिम्टम्स एंड दोस्तों, और इसके आगे मैं बताऊंगी बीपीएच के कॉम्प्लिकेशन एंड नेक्स्ट इसमें बताऊंगी how to maintain prostatic hyperplasia, जो प्रोस्टेट की हेल्थ को कैसे मेंटेन करता है उसके बारे में। और, और नेक्स्ट इसमें बताऊंगी इसके डाइट के बारे में कि आपके डाइट मैनेजमेंट कैसे लेनी है। और इसके अलावा मैं बीपीएच के होम्योपैथी मेडिसिन्स को आगे डिस्क्राइब करूंगी। तो दोस्तों, इन सभी पॉइंट्स को डिस्क्राइब करने से पहले, डिस्कशन करने से पहले मैं चाहूँगी कि आपने अगर मेरे health care चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, तो सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकॉन प्रेस कीजिए और नोटिफिकेशन पाइए और मेरे इस वैल्यूबल और वीडियोस के जो बेनिफिट्स हैं उसको भी आप अपने दोस्तों फैमिली के साथ शेयर कीजिए और लाइक्स भी कीजिए। तो दोस्तों बीपीएच डिसीज़ को मैं डिस्कस करती हूँ आपसे, स्टार्ट करती हूँ। तो तो दोस्तों प्रोस्टेट मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की एक एक्सोक्राइन ग्लैंड बाह्य स्रावी ग्रंथि होती है। जो प्रोस्टेट ये प्रोस्टेट जो होता है एक स्मॉल ग्लैंड होती है जो पेल्विस के बीच में ये ओनली मेन में पाई जाती है या पेनिस और ब्लैडर के बीच में होती है। इस ग्लैंड के इनलार्जमेंट की कंडीशन को बीपीएच मीन्स की BENIGN PROSTATIC HYPERPLASIA कहते हैं। यह कंडीशन एडवांस एज में देखने को मिलती है दोस्तों। तो इसकी एपिडेमियोलॉजी में आते हैं। इसकी एपिडेमियोलॉजी यानी कि महामारी का विज्ञान, ये महामारी कहाँ कैसे फैलती, कहाँ तक फैलती है, तो इसके पॉइंट में आते हैं। बीपीएच जो होता है मोस्ट कॉमनली नियोप्लाज्म मेन में होता है। ये मेन मेन में फिफ्टी परसेंट में फिफ्टी ईयर्स में आता है एंड नाइन्टी परसेंट मेन में ये नाइन्टी ईयर्स में पाया जाता है। और यह एज एजली जो एज होती है मोस्टली इंपॉर्टेंट होती है इसमें। और नेक्स्ट इसके बीपीएच के पैथोलॉजी में आते हैं, इसकी शारीरिक क्रिया में आते हैं। तो ये प्रोस्टेट ग्लैंड की फर्स्ट ग्रोथ मैन के प्यूबर्टी एज में होती है। इनका एवरेज जो साइज़ होता है वो बीस ग्राम होता है। और इसके अलावा यह फिफ्टी ईयर्स की में या ग्लैंड जो होती है मेल के फिफ्टी ईयर्स में सेकंड ग्रोथ होती है इसकी। और इस ग्रोथ में पेरी अन अनएथ्रल जो रीजन का ये प्रोलिफरेशन होता है, इसमें फैलाव प्रचार प्रसार होता है इसमें। और इसमें बीपीएच का हाइपरप्लास्टिक प्रोसेस के तहत HYPERPLASIA हो जाता है और जिसके रिजल्ट के स्वरूप प्रोस्टेट ग्लैंड का इनलार्जमेंट होता है। यह इनलार्जमेंट ब्लैडर में URIN के FLOW को रिस्ट्रिक्ट कर सकती है। इसके परिणाम स्वरूप बीपीएच हो जाता है। एंड दोस्तों प्रोस्टेट ग्लैंड का इनलार्जमेंट मैन की एज में डिपेंड करता है। जो मेल टेस्टोस्टेरोन हार्मोन्स को बनाने में अनेबल होते हैं उनमें बीपीएच डेवलप नहीं होता है। तो इस प्रकार से ये बीपीएच का पैथोफिजियोलॉजी है। एंड नेक्स्ट इसकी साइन एंड सिम्टम्स बीपीएच के इस प्रकार से हैं, जो इसके संकेत और लक्षण इस प्रकार से हैं। तो जो बीपीएच का जो पेशेंट होता है, जो बीपीएच होता है वह नॉन कैंसरस होता है और कंडीशन होती है। ये मेन में कष्टप्रद मुद्दे का कारण हो सकती है।
ये मैन की क्वालिटी OF लाइफ को इफ़ेक्ट करती है और बीपीएच का प्रॉपरली ट्रीटमेंट करने में के लिए बीपीएच के जो साइन एंड सिम्टम्स को रिकॉग्नाइज़ करना बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है दोस्तों। तो बीपीएच के सिम्टम्स है इस प्रकार दोस्तों कि यूरिनरी फ्रिक्वेंसी रहेगी, बार बार URIN आएगी, स्पेशली एट नाइट में पेशेंट को बहुत अत्यधिक URIN आती है। नेक्स्ट अर्जेंसी रहेगी, इसमें पेशेंट जो होता है वह इमीडिएटली तुरंत ही URIN पास आउट करने के लिए उसकी इच्छा होती है। और नेक्स्ट है इसमें हेजिटेंसी हेजिटेंसी रहेगी पेशेंट में, उसके FLOW जो होगा वह राइट वे में नहीं होता है, अच्छे से नहीं होता खुल के, और उसे इंटरमिटेंसी रहेगी, मतलब कि उसका जो FLOW रहेगा वह कभी स्टॉप होता है तो कभी अच्छे खुल के आता है, इस प्रकार से इंटरमिटेंसी रहेगी। और इसके अलावा उसका जो पेशाब का FLOW होता है वह URIN का FLOW बहुत ही स्लो होता है और उसके साथ ही उसे ब्लीडिंग भी होती है, URIN में देखी गई है ब्लीडिंग। एंड नेक्स्ट जो पेशेंट का सिम्टम्स होता है कि उसकी ब्लैडर जो होता है वह एम्प्टी नहीं होता, उसमें जो फिलनेस की फीलिंग होती है, जैसे कि खालीपन की फीलिंग होती है, ब्लैडर अच्छे से फुली एम्प्टी नहीं हो पाता है। और पेशेंट को यूरिनेशन के बाद में ड्रिबलिंग होता है, जैसे कि उसकी जो पेशाब जो होती है बूंद बूंद में टपकती है, इस तरह का सिम्टम्स देखने को मिलता है पेशेंट में। और इसके अलावा पेशेंट का जो पेनफुल ऑर्गेनिज्म रहेगा पेशेंट में, और इसके अतिरिक्त वह पेशेंट यदि फ्रिक्वेंसी यूरिनेशन रहेगा, पेशेंट जो होगा बार बार पेशाब जाएगा, आठ बार से ज़्यादा वह पेशाब जाता है तो इसका मतलब है कि उसे बीपीएच है। और इसके अलावा और भी सिम्टम्स है कि वह ट्रबल करेगा स्टार्विंग टू यूरिनेट, यूरिनेट को पास करने में, वह स्टार्ट करने में और पास करने में वह बहुत ही प्रॉब्लम होगी, उसे कठिनाई होगी। और इसके अतिरिक्त वह वीक स्ट्रीम रहेगा, उसकी जो पेशाब की धार रहती है वो बहुत ही वीक होती, कमज़ोर होती है। और उसका जो लॉस OF ब्लैडर कंट्रोल, जो ब्लैडर का कंट्रोल होता है वह लॉस हो जाता है। और कभी-कभी वह अपने पेशेंट जो होता है अत्यधिक इतना ज़्यादा कंट्रोल नहीं कर पाता है और पेशाब पैंट में ही कर देता है। इस तरह से सिम्टम्स जो होते हैं साइन और सिम्टम उसमें दिखाई देते हैं। इसके अतिरिक्त इसमें कॉम्प्लिकेशन क्या होता है बीपीएच में, ये बताती हूँ मैं आपको दोस्तों। तो दोस्तों जो यूरिनरी ट्रैक का इन्फेक्शन हो जाएगा इस पेशेंट में, साथ ही इसे ब्लैडर स्टोन भी हो सकता है, क्रॉनिक किडनी प्रॉब्लम होती है इसकी, ऑब्स्ट्रक्टिव यूरोपैथी हो सकती है पेशेंट को, और ब्लैडर जो HYPERTROPHY हो सकती है दोस्तों इन्हें। और इसके अलावा इन्हें ट्रेबेकुलेशन हो सकता है, डाइवर्टिकुलेशन फॉर्मेशन होता है इसे टाइपुलेट। दोस्तों इसे हाइड्रोनेफ्रोसिस, लिथियोसिस एंड स्टोन, जिसे लिथियोसिस को स्टोन भी कहते हैं। इसके अंदर सेकेंडरी इन्फेक्शन होता है इस पेशेंट को, यूरेथ्रा जो ब्लॉक्ड हो जाता है पेशेंट का और पेशाब अच्छे से नहीं निकल पाता है इससे, और बहुत ज़्यादा इसे इमरजेंसी होती है पेशाब करने की। तो इस प्रकार से ये पेशेंट के कॉम्प्लिकेशन हो गए। और इसके अलावा पेशेंट में अर्ली बीपीएच देखने को मिलता है और moderate BPH and advance BPH. Early BPH में यूरेथ्रल जो कॉन्स्ट्रिक्शन के कारण प्रोस्टेट ग्लैंड जो होती है वह इनलार्ज बड़ी हो जाती है एंड मॉडरेट बीपीएच में प्रोस्टेट की जो बेनाइन ग्रोथ के कारण यूरेथ्रा नेरो सक्रिय हो जाती है। एंड थर्ड एडवांस बीपीएच में इससे यूरेथ्रा जो होता है इसका यूरेथ्रा फुली ऑब्स्ट्रक्टेड हो जाता है, बंद हो जाता है, रुकावट आ जाती है उसमें। तो इस प्रकार से ये बताया मैंने early BPH, moderate and advance BPH. And how to maintain pro prostate health. Prostate की हेल्थ को कैसे मेंटेन करना आपको ये बताती हूँ। पहला, आप यदि फेट वार्म बात कीजिए और इसके अलावा आप एक्सरसाइज को अवॉइड करो, ज़्यादा एक्सरसाइज ना करो और जो प्रोस्टेट के नीचे के रीजन को इरिटेट करती हो ऐसी एक्सरसाइज ना करें। और थर्ड, पानी ज़्यादा से ज़्यादा लीजिए, पीजिए। और फोर्थ है योगा कीजिए, आप योगा की प्रैक्टिस करो। एंड फिफ्थ, आप होम्योपैथी मेडिसिन की हेल्प लीजिए। तो इस प्रकार से ये इसके मेंटेन करना के पॉइंट हो गए। अब दोस्तों मैं इसके डाइट को बताऊंगी। डाइट में आप ज़्यादा से ज़्यादा आपको ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स खाना है, क्योंकि ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स में रिच मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है। एंड सेकंड जो है क्रूसीफेरस वेजिटेबल्स आपको लेना है, जैसे कि ब्रोकली वगैरह आपको खाना है। ये प्रोस्टेट की जो प्रॉब्लम को रिड्यूस कर देते हैं, साथ ही यह बीपीएच और प्रोस्टेट की हेल्थ को बढ़ाते हैं और बीपीएच को कम करते हैं और प्रोस्टेट कैंसर को भी रिड्यूस करते हैं। एंड थर्ड पॉइंट है, जो लोग ऑनियन और गार्लिक का यूज़ कर, करते हैं दोस्तों, तो उनमें बीपीएच की प्रॉब्लम जो होती है रिस्क कम मात्रा में पाया जाता है। इसलिए आप सभी को ऑनियन और गार्लिक का यूज़ करना दोस्तों। एंड फोर्थ, शाम को आपको फ्रूट का इंटेक कम कर देना है, बंद कर देना है, या सोने से और दो घंटे पहले आपको पानी नहीं लेना है। एंड फिफ्थ पॉइंट है, ऑयल और जंक फूड ना खाएं, ओनली फ्रेश फूड वेजिटेबल्स ले। एंड सिक्स पॉइंट है, कॉफ़ी और अल्कोहल को अत्यधिक मात्रा में ना ले, इससे दूरी बनाए रखें। एंड नेक्स्ट है इसके डाइट चार्ट। डाइट चार्ट में आपको दोस्तों मॉर्निंग में nine A M protein diet लेना है, जैसे कि एग, दूध वगैरह। एंड इलेवन ए एम में आपको फ्रूट्स लेना है and like the grapes, blueberry, Banana, apple E T C. And one P M में आपको कर्ड के साथ में फूड लेना है, आपको अपना लंच लेना है। एंड फोर पी एम में सलाद वगैरह हल्का फूड लेना है। एंड एट पी एम में आपको रोटी और सब्जी साथ में कर्ड लेना, कर्ड नहीं लेना है, ठीक है ना दोस्तों। फिर इस प्रकार से ये डाइट चार्ट है। एंड टोटल फैट आपको थ्री ग्राम लेना है, calcium six hundred M G and sodium जो है वह twelve hundred M G, carbohydrate four fifty M G gram लेना है। एंड प्रोटीन जो है आपको सिक्सटी ग्राम लेना है एंड आयरन आपको सेवनटीन एम जी लेना है। तो इस प्रकार से आपको ये टोटल फैट लेना है और टोटल कैलोरी आपकी two thousand kilo calories per day होनी चाहिए, तभी आपका बी पी एच जो हो वो नॉर्मल होगा। और इसके अतिरिक्त आपको धीरे धीरे ठीक हो जाएगा। और इसके अतिरिक्त आपको होम्योपैथी मेडिसिन भी इसके साथ यूज़ करेंगे तो आपका जो बी पी एच की समस्या है वो जड़ से ख़त्म हो जाएगी दोस्तों। और दोस्तों जो होम्योपैथी मैनेजमेंट के बारे में बताती है, होम्योपैथी जो मेडिसिन है उसके बारे में आपको मैं जानकारी देती हूँ कि पहले मेडिसिन है, बहुत ही ग्रेट मेडिसिन है सवाल सेरुलाटा, जो कि इसका पेशेंट जो होता है वह नाइट में बार बार पेशाब करने की उसकी इच्छा होती है, साथ में उसे URIN पास आउट करने में DIFFICULTY होती है, पेशेंट को कोल्डनेस की फीलिंग उसके सेक्सुअल आर्गन में होती है। और जो पेशेंट होता है दोस्तों वो जो ओल्डर मैन होता है, यदि URIN बार बार हो तो पेट में उसके सेवाल सेरुलाटा के पेस, जो पेशेंट होता है उसके पेट में दर्द होता है। तो इस प्रकार से ये सेवाल सेरुलाटा का पेशेंट है। एंड सेकंड मेडिसिन है कोनियम। कोनियम का पेशेंट जो होता है मल त्यागने में बहुत ही DIFFICULTY होती है दोस्तों इसके पेशेंट को, और पेशेंट का जो मूत्र होता है वह बहुत अत्यधिक आता है और कभी-कभी बहुत अत्यधिक आता है और कभी-कभी स्टॉप हो जाता है। और ओल्ड मैन में बूंद बूंद करके पेशाब आता है, ये स्पेशली इसके सिम्टम्स देखने को मिलते हैं कोनियम के। और सेकंड मेडिसिन है लाइकोपोडियम। लाइकोपोडियम का पेशेंट जो होता है दोस्तों उसको पेशाब करने में पहले बैक में PAIN होता है और पेशाब के लिए बहुत ताकत लगानी पड़ती है उसे पेशेंट को, और पेशाब स्लो आता है और रात को वह बार बार पेशाब करने जाता है। और स्पेशली चाइल्ड में देखा गया है कि वह रात में पेशाब, जब वो पेशाब आता है उसको रात रात में या दिन में तो वह रोता है। तो ये इसके सिम्टम्स हैं। एंड फोर्थ जो है वह कैंथरिस। कैंथरिस का पेशेंट जो दोस्तों इस तरह से होता है कि पेशाब की व उसकी जो असहनीय बहुत ही जो मूत्र पेशाब त्यागने में बहुत ही वह कष्ट होता है उसे अर्ज और इसके साथ नेक्स्ट थर्ड मेडिसिन है कैंथरिस। कैंथरिस का पेशेंट जो होता है दोस्तों, वह पेशाब की असहनीय और उसे मूत्र त्याग करने की बहुत ही प्रयत्न करने की अर्जेंसी होती है और खूनी पेशाब के साथ में पेशेंट को नेफ्राइटिस का बीमारी होती है उसे और ड्रॉप में पेशाब आता है और लगातार पेशाब करने की डिज़ायर उसे बनी रहती है कैंथरिस पेशेंट को। फोर्थ मेडिसिन जो होती है दोस्तों वह है कि फोर्थ मेडिसिन आने से पहले मैं ये बताती हूँ कैंथरिस के बारे में कि एवरी टाइम पेशेंट URIN त्याग करने की इच्छा रखता है और इसका जो पाइल्स के नीचे, इसका जो पाइल्स होता है वह URIN करते टाइम नीचे आ जाता है और जब यह पेशाब करता है तो उसके यूरेथ्रा में उसको जलन होती है। और इसके आगे में इसके जो पैस फिफ्थ मेडिसिन है उसमें आती हो वह है चीमफिला। चीमफिला का पेशेंट जो होता है दोस्तों वह पेशाब करने में बहुत स्ट्रेन यानी कि बहुत ही फोर्स ताकत लगाता लगाना पड़ता है उसे और इसे फील होता है कि इसके पेरिनियम में बॉल जैसे कि गेंद हो और पेशाब में शुगर पाया जाता है इसके और पेशाब की इच्छा करने की बहुत ही प्रबल होती है इसकी। तो ये फिफ्थ मेडिसिन हो गई और सिक्स मेडिसिन है थूजा। थूजा का जो पेशेंट होता है दोस्तों उसका जो यूरेथ्रा होता है वह सूज जाता है, उसमें स्वेलिंग आ जाती है, पेशाब की धार स्मॉल होगी और डिवाइडेड होती है धार और जो पेशाब करने के बाद में पेशेंट जो होता है उसे गुदगुदाने की सेंसेशन फील होती है दोस्तों। और इसका जो अत्यधिक मूत्र की डिज़ायर होती है, साथ में PAIN होता है, अचानक डिज़ायर होती है पेशाब करने की और इसमें अनकंट्रोलेबल उसे पेशाब आएगी पेशेंट को। इस प्रकार से ये थूजा का पेशेंट होता है। सेवन्थ मेडिसिन है पल्सेटिला। पल्सेटिला में इंक्रीज डिज़ायर होती है पेशेंट को पेशाब करने की, यदि वह लेटे रहता है तो इसकी पेशाब की डिज़ायर जो होती है वह बुरे प्रकार से, बहुत ही बुरे प्रकार से बढ़ जाती है। इस प्रकार का पल्सेटिला का पेशेंट रहता है दोस्तों। तो इसका जो इन सभी मेडिसिन जो होती है, मेडिसिन का जो डोज है आपको लेना है, किस प्रकार से लेना है वो मैं बताती हूँ दोस्तों। तो इस मेडिसिन को आपको टेक मेडिसिन इन्हें थर्टी पोटेंसी में लेना है आपको, एक दिन में दो या तीन बार आधे कप पानी में डालकर, या फिर आप डायरेक्टली ऑन टंग में भी ले सकते हैं इस मेडिसिन को। तो आपको पंद्रह दिन तक की ये मेडिसिन लेना है। फिर यदि सिम्टम्स में रिलीफ मिलता है तो आपको स्लोली स्लोली इसके मेडिसिन के डोज को कम कर देना है। तो दोस्तों दोस्तों आज मैंने बीपीएच के बारे में आपसे अच्छी तरह से डिटेल में डिस्कस किया है। और दोस्तों, मैं आने वाली वीडियो में बहुत सारी और भी अन्य कई डिसीज़ेस और उनकी इम्पोर्टेंट और बेस्ट होम्योपैथी मेडिसिन के साथ मिलूँगी मेरे आने वाले नेक्स्ट वीडियोस में। तो तब तक के लिए दोस्तों, till then friends, good bye and be healthy and take care of you and your family and friends also.